अलो फ्रेंट्स नमस्कार एक बार आपको फिर से स्वागत है मैं मुकेश कुमार सान्वे स्टेट इंडिया प्राइबेट लिम्टेट से फ्रेंट्स आज जो हम आपके लिए फ्लैट तो नहीं कहूंगा क्योंकि यह फ्लैट नहीं है आज जो चीज हम आपको दिखा रहे हैं जर से घर तो यह आपका जमीन के साथ यह जो हम फ्लैट आपको दिखाएंगे चालिस गर्ज का जिसके सामने दस फीट का सड़क है इसके डेर मंजिल बना हुआ है और इसकी जो कीमत हमने रखा है वो 24.5 लाक रुपीज रखा है इसमें समर्सीवल का जो कनेक्शन है जो पा बाहर से एलिवेशन रोड और फिर हम आपको यह जो जमीन जिसमें जमीन और चत दोनों आपका होगा वह हम आपको बारी बारी से घर दिखाएंगे आए यह सामने वाली रोड है रोड लाइक सरक जो है वह 10 फीट का है जो मैंने बताया और उसके आगे आप देख रहेंगे देख रहे हैं पुरी ओपिन लांड है मैं आपको एलिवेशन दिखाता हूं यह सामने विल्डिंग की एलिवेशन है कि मैं पुली आता हूं जो हमारे घर है उसके एंट्री की तरफ जैसे आप एंट्री लेते हैं तो इस तरीके का आपका गेट मिलता है यह आपके gate हैं उसके बाद हम अंदर आते हैं अंदर आने से पहले मैं दिखा दूँ यहा ओलीडी जो मीटर है एलेक्ट्रिक मीटर वह इंस्टॉल कर दिया गया आपको हम जो विजली का connection है वो करवा के दे रहे हैं उसके बाद आगे बढ़ते हैं यहां summer civil लगाया गया है और यहां आपका gel board का connection दिया हुआ है आप यहां पर motor लगाएंगे फिर पानी आपकी उपर चड़ेगी उसके बाद मैं अगर यहीं से दिखाऊंँ आपको तो नीचे जो हमने दिया है वो दो bedroom दिया है एक kitchen दिया और एक bathroom दिया है एक bedroom आपको इस तरफ मिल जाता है यहां आपका kitchen है और एक bedroom आपको यहां मिलता है उसके बाद यह जो है आपका यहां पर आपका जो washroom है वो आपका आजाता है चलिए मैं आपको लिए आता हूं फिर हम लोग आगे चलेंगे यह हमारा फिर्स्ट बेड्रूम है इसकी जो फ्लोरिंग है वो डिजिटल टाइस की है इसमें फ्लोरिंग डिजिटल डाइस जो वेट्रिफाइड टाइस होती है वो की गई है इस तरह के बहुत ही अच्छे में यह वोल पेपर यहां लगाए गए हैं और उपर जो डिजाइन है आपकी जो आपका जो यह बेड्रूम होगा उसकी खूब सूर्थी को बढ़ाता है तो वह आपको फॉल सेलिंग मिलता है जिसमें कॉब लाइट्स और लेडी लाइट्स दोनों लगा दी गई है उसके यहां यहां यह बड़ा साफ को विंडो मिलता है क्योंकि इसके आगे जो सड़क है वो है यहां विंडो ऐसी के लिए प्रोविजन है और बांकी वेंटिलिशन के लिए चीज़े दी गई है उसके बद मैं आपको लिया आता हूं अपने किचिन की तरफ करे हुआ हमने सिंग दिया है और टैप्स लगाए गया है यहमें यह ठंदा पानी आएगा गडम पानी या और यहां आ इस एक में जो जलूण का स्पेस मिलता है पूर्ण में आपको यहां इसफेस मिल जाता है और लिग देख रहें यहां पर चिमनी ईलेक्ठोनिक चिमन से वह या अपर लगा कर्को देंगे उसके में नीचे भी दिखा उस दो नीचे आपको फार कि सब्चर्ण बूल दें हैं तो और यहां भी आपको cabinet मिल जा रहे हैं अब मैं आपको लिया आता हूं अपने सेकेंड बेडरूम में यह हमारा सेकेंड बेडरूम है इसमें भी जो टाइस लगाई गई है वो वेट्रिफाइड टाइस है और इस तरह के वोल्ट पर यहां पर दिये गए है उसके बाद यूपर डिजाइन दे गई है फॉल से लिंग की उसमें कॉब लाइट और एली लाइट दोनों लगा दी गई है उसके बाद इस जो बेडरूम का वेंटिलेशन के लिए यहां विंडो दी गई है यहां देखें यह साप्ट का एरिया है नीचे से उपर तक आप यहां इसको पूरा जो वेंटिलेशन है रोस्मी इस तरफ से आप किया आईगी इस जो अभी आप देख रहे हैं इस घर को जो जर्मीन के साथ हम आपको फ्लैट दिखा रहे हैं घर दिखा रहे हैं इस पर आप चार मंजिल तक बना सकते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं अपना जो वाश्रूम है वो एक बास तो हम यहां से वाश्रूम दिखाई तरह देख रहे हैं उदर आपके शावर के लिए लगाए गया है और इसके वेंटिलिशन के लिए यहां प्रोविजिन छोड़ा गया है आप इसमें एक जॉस्ट लगा सकते हैं मैं आपको लिया आता हूं इस से अपने जो हमारे जो फर्स्ट लोड है उसकी तरफ आई यह दे है और यहां nam si avg जहका मिलता है ताकि जो आपके घर में प्रोबर रोस्नी यह पूरा यह आपके ओपनेंस दिया गया है ताकि आपका जो स्सwalker से उस पर भी आपको रॉस्ट नी मिले है हम आचुके हैं फर्स्ट फ्लोर पे और फर्स्ट फ्लोर पे जैसे हम आते हैं तो ये खुला सा आपको एक ओपन छट मिलता है एक बड़ दिखाएं सुभम पूरा छट दिखाएं आप इस पे आप चार मंजिल तक बना सकते हैं उसके बाद इस तरफ हमने एक बेडरूम दिया है अगें जो इसमें टाइल यूज की गई है वो वेट्रिफाइटाइल से है और उपर इस तरह के डिजाइन आपको मिलते हैं और इसके वेंटिलेशन के लिए अगर आप उस तरफ रूम बनाएंगे छट पे तो इस जो हमारा ये बेडरूम है उसके वेंटिलेशन के लिए आपका यहां पर स्पेस दिया गया है इसमें विंडियो सी लगा सकते हैं हलाकि इसके साथ हमने एक इंडियन वोश्रूम दिया है यहां आपको वस्पेसन दिख रहा है यहां से अब दिखाएं यहां इंडियन सीट लगाई गई है तो फ्रेंड्स यह आपने जो देखा हमारा 40 रच का फ्लाट चलिए मैं आपको लिए आता हूँ एक बड़ फिर से नीचे लिए चलता हूँ ताकि आप अच्छी तरीके से देख सकें फिर से हम नीचे जा रहे हैं जब पूर आप देख रहे हैं यह आपको पैसेज मिनता है यहां पे और यह हमारा स्टेर्स है उपर से नीचे लाने का मेरा यह मकसद था कि आप देख पाएं अच्छी से और अगर इस मैं फ्लाट की बात करूं तो यह जो हमारा फ्लाट है यह मोहन गार्डन में 40 गर्ज में बना हुआ डेर मंजिल जैसे मैंने आपको दिखाया वो बना हुआ है इसका जो प्राइस रखा है हमने वो 24.5 लाग 24 लाग रखा है आप इस पे लोन ले सकते हैं कि इस do matter दिखाया है और इसको आप चार मंजिल तक बना सकते हैं पानी से हैगी और चाहभी आप आप देखने आना जमीन है जर के साथ आपकी रेजिस्ट्री होगी जमीन की रेजिस्ट्री ओगी आपकी तो नीचे से उपर तक जो साड़ा घर है चाहिए वह पहली मंजिलो दूसरी तीसरी हो अगर आप बनाते हैं तो तो साड़ा आप ही कर रहेगा तो फ्रेंज हम आप से बिलेंगे अपने एक नए फ्लाट में कुछ नई वीडियो के साथ नए फ्लाट के साथ तब तक आप अपना बहुत-बहुत ख्याल रखें और अगर आप कॉल करना चाहते हैं देखने आना चाहते हैं तो नीचे हमने दिस्क्रिप्शन में हमारा किस्टोमर के नंबर है आप कॉल कर या पाई हम आपको फ्लाट दिखाएंगे इसका जो एड्रेस होगा वह है हमारा मोहन गारेन उत्तब नगर न्यू दिल्ली सो फ्रेंड्स थैंक यू सो मच फॉर गिविंग प्रीसियस टाइम हम आप से मिलेंग आपने एक नाइ वीडियो में, थैंक यू